हुआ हम बना रहे हैं कटर इसलिए हमने एक पहले बॉक्स लिया उसके बीच में चेंड करना था इसलिए हमने आयरन से करें जो बिल्कुल सभी चेंड हो चेंड करने के बाद कर अक हमने फेट चेक करा मोटर साही से फिट हो यहなई फिर साही से फिट नहीं हो रहा था इसलिए हमने दुबारा से आयरन से छेंड करा अब देखिए मोटर ब्लूल फिट सही हो रहा है अब सही हो रहा है इसलिए अब इसे पहले हमें एक बिल्जेट लेना है सरजिजिकल बिल्लेट है इसे हमें पीवी सी पाइप की सीड बनागा उस पर चिपाने चोट अपीस काटके बिल्लेट अच्छी तरह से बिल्लेट चिपकाना है फिर हमें सही से चिपकाने के बाद एक और पीवी सीड टाइप की सीड काट नहीं है काटने के बाद इस पर सब्सक्राइब पासे कोड चिपकाने है जो इसे सपोर्ट सब्सक्राइब जो छोटे नहीं है इस लिए अच्छी तरीके से अच्छी तरीके से च्छोटे नहीं है अच्छी तरीके से च्छोटे नहीं नहीं है फिर एक ज़्याद च्छोटा काट dagegen की फिर दूसरा लगाया है इस सहीर आएगा फिर इस पर हमें एक बिल्लेट चिपकाना यह इए घ्लोगम स्चछी तरीके से च्छोटे नहीं भी लेड इसको परगांग लगऊ फिर आपर यहां ओपर ते बिलेट कि गई इस चिपग गया है देखिए आप बल्गों सजी काम कर रहा था मैंने चेक और अब इस पर एक यहाईरन के मझा से साइट से चेंड कर लेना है जो हम मिर्ची सब्सक्राइब सकते हैं साइट से में सब्सक्राइब कर लिए है ले फिरम हमें वाय जोडने है सही सब गाइज जोडने हैंसे तरी के से इधर का बैसलिअ दूसरी तरह को जोड़ा है कि दोनों गई जोडिने वाइडेक स्विच लेना है फिर ओन ऋफ रेड वायर गाइज स्विच के पहले पॉइंट में जोल देना है फिर गाइज बेटरी का रेड वायर स्विच के दूसरे पॉइंट में जोल देना बेटरी का ब्लेक वायर मोटर के रेड वायर में जोल देना गाइज अब स्विच पाना है गिलुगम से स्विच में चिपका दिया अब गयर बैरि वी स्काने पहले माइज między कम मिले नहीं इसलिए मेने कि लोका भी उस पर लगा दी अब बेटरी भी इस पर चिपका दी ओपर साइड में अब वायर एक तरफ चिपका है जो सोट सब्सक्रीट नहीं हूँ है हम इने चला के देखा सही चला गा इस बिल्कुल जो हमने बेटरी लगाई थी उससे चलने रहा थे पावर कंव मिल ले थी इसलिए वैने भी चार्डर से चलाया सब्सक्राइब रहे हैं मिलची गाइज अब देखे देखें कि सब्सक्राइब बिल्कुल मिलची और ब्ले मिल यह मोटर को आप देखें सकते हैं एकदम गई है अच्छी सारी मिने पहले काट के चेक करी है सब्सक्राइब बिल्कुल कर दो कि अभाइब चार्डर से चेक कर दो कि अभाइब बिल्कुल